Hello all, my name is Krish Naik and welcome to my YouTube channel. So guys, हम लोग मशीन लर्निंग का प्लेलिस्ट कंटिन्यू करेंगे और आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं लीनियर रिग्रेशन का प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन। अब जो भी मैं यहाँ इंप्लीमेंटेशन आपको करवाऊंगा, मैं मेक श्योर करूंगा कि sklearn के जो लीनियर रिग्रेशन के पैरामीटर्स हैं आप उसके साथ कैसे खेल सकते हैं और उसको आप एफिशिएंटली कैसे एक अच्छा मॉडल बना सकते हैं। अब जो भी डेटा सेट मैं प्रॉब्लम लूंगा वहाँ पे कम से कम हम लोग ईडीए और फीचर इंजीनियरिंग करेंगे गाइस, क्योंकि मैं ईडीए और फीचर इंजीनियरिंग का एक सेपरेट प्लेलिस्ट बनाऊंगा krish naik hindi channel में, क्योंकि वो एक अलग डिटेल्ड प्रोसेस है। ठीक है, तो मैं कोशिश करूंगा यहाँ पे प्रोजेक्ट्स को थोड़ा सिंप्लीफाई करने का, बट जैसे हम लोग आगे जाएंगे और कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट्स और एंड टू एंड प्रोजेक्ट्स हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम चलते हैं और यहाँ पे हम लोग कुछ इंप्लीमेंट करते हैं लीनियर रिग्रेशन का। एक चीज़ गाइस, प्लीज़ मेक श्योर करिएगा आप चैनल को सब्सक्राइब करेगा, बेल नोटिफिकेशन आइकन प्रेस करेगा और पूरा का पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा। ये सारे वीडियोस आपको इंटरव्यू क्रैक करने में डेफिनेटली मदद करेगी। तो चलिए गाइस, हम लोग अब एक लीनियर रिग्रेशन का प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन देखेंगे। हम लोग यहाँ डिटेल ही समझेंगे, हम लोग यहाँ लीनियर रिग्रेशन के हर एक पैरामीटर के बारे में डिस्कशन करेंगे और उसको इम्प्लीमेंट कैसे करते हैं, हम उसको हाइपर पैरामीटर ट्यून कैसे करते हैं, वो सारा चीज़ों के बारे में डिस्कशन करते हैं। इस प्रॉब्लम स्टेटमेंट के लिए मैं एक डेटा सेट लूंगा जिसको हम लोग बोलते हैं Boston house pricing data set. तो अगर आपको इंपोर्ट करना है तो प्रॉब्ली हम लोग sklearn को यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ लिखने वाला हूँ from sklearn.datasets import load underscore Boston. तो लोड अंडरस्कोर बॉस्टन में क्या है, यहाँ पे आपको एक डेटा सेट मिल जाएगा जो Boston house pricing data set को बेसिकली स्पेसिफाई करता है। ठीक है, तो ये डेटा सेट के साथ हम लोग क्या करेंगे, हम लोग देखेंगे इस डेटा सेट के अंदर क्या क्या है पहली बात तो चलिए मैं क्विकली जाके ना थोड़े लाइब्रेरीज और इंपोर्ट कर देता हूँ, जैसे import numpy as np, import pandas as pd, है ना, और import matplotlib dot pyplot as plt। ठीक है, तो ये सारा लाइब्रेरीज हम लोग इंपोर्ट करने वाले हैं और ये सारे बेसिक लाइब्रेरीज हैं जो हमको काफ़ी यूज़फुल होगा। अब नेक्स्ट चीज़ है जो डेटा सेट को लोड करना है। डेटा सेट के लिए मैंने ऑलरेडी लोड बॉस्टन यूज़ कर लिया है। तो अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ लोड अंडरस्कोर बॉस्टन और यहाँ पे मैं अगर इसको कॉल कर दूँ तो आप देखिए यहाँ पे की वैल्यू पेयर्स के हिसाब से तीन चीज़ आएंगे। एक डेटा आएगा आपका, तो डेटा एक की है और उसका वैल्यू ये रहा। एक टारगेट एक अलग की है, उसका वैल्यू ये रहा। ठीक है, और यहाँ पे अगर आप देखेंगे फीचर नेम्स और उसका वैल्यू ये रहा। तो यहाँ पे आपको एंटायर का सारा का सारा डेटा इधर विजिबल है, क्लियरली सब कुछ दिख रहा है। अब मैं यहाँ आगे जाऊँ, ये फीचर्स क्या है, क्या है ये इन्फॉर्मेशन, ये फीचर्स के नाम है। ठीक है, तो उसका भी आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ मिल जाएगा। Per capita crime rate basically crime बोल रहा है, JN मतलब proportion of residential land zone for lots over 25,000 square feet, ऐसे बहुत सारे पैरामीटर्स हैं। बट हमेशा याद रखिए जो हमारा आउटपुट फीचर्स हैं वो है बेसिकली मेरा टारगेट।
और ये टारगेट क्या चीज़ स्पेसिफाई करता है, टारगेट बेसिकली आपका स्पेसिफाई करता है कि हाउस प्राइस कितना होना चाहिए, ठीक है। तो ये मेरा आउटपुट फीचर्स हो गया, ये मेरा इंडिपेंडेंट फीचर्स हो गया। अगर मेरा इंडिपेंडेंट फीचर्स का नाम आपको जानना है तो ये आपका फीचर नेम हो गया, ठीक है। तो हम इससे क्या करेंगे, एक कोशिश करेंगे एक डेटा फ्रेम कंस्ट्रक्ट करने का। तो यहाँ पे मैं डेटा फ्रेम अगर मेरे को बनाना है तो मैं लिख दूंगा pd.data frame और यहाँ पे मैं लिख दूंगा df.data, ठीक है। तो जब मैं ऐसा लिखूं तो देखते हैं एरर क्या आ रहा है, data frame has no attribute this one, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं इसको ना df में सेव कर देता हूँ, ठीक है। तो अगर मैं df.data लिखूं तो अब हमको पता है कि यहाँ पे अगर मैं df को एग्जीक्यूट कर दूं तो यहाँ मेरे पास तीन कीज़ हैं, डेटा हो गया, टारगेट हो गया और ये आपका फीचर नेम हो गया। तो अगर मैं यहाँ df.data लिख देता हूँ तो ये मेरा डेटा फ्रेम ऐसे बन जाएगा, ठीक है। I hope इतना आपको ईजिली समझ में आ रहा हो। तो ये मेरा डेटा सेट हो गया, तो यहाँ पे मैं डेटा सेट में इसको सेव करने वाला हूँ, ठीक है। अब अगर ये मेरा फाइनल डेटा सेट हो गया तो आप यहाँ पे पूरा का पूरा सब कुछ फीचर्स देख पा रहे हैं, ठीक है। अब मेन चीज़, अगर मैं यहाँ पे डेटा सेट डॉट कॉलम्स, अगर मेरे को कॉलम सेटअप करना है तो मैं क्या करूंगा, डॉट कॉलम्स, डॉट कॉलम्स में मैं स्पेसिफिकली लिख दूंगा df dot feature names, ठीक है। तो df dot feature names कहाँ से आ रहा है, ये सारे फीचर नेम्स क्या हो जाएंगे, मेरे कॉलम के नाम हो जाएंगे, ठीक है। तो ये रहा मेरा फीचर नेम्स। तो मैं यहाँ एग्जीक्यूट कर दिया। अब मैं जाके प्रॉबेबली मेरा डेटा सेट डॉट हेड देख लूँ तो ये मेरे सारे के सारे इंडिपेंडेंट फीचर्स आपको यहाँ पे दिखने लग जाएंगे। तो ये रहा मेरा crim, zn, this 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 है, बी एल स्टैट, सब कुछ, ठीक है। तो ये मेरा डेटा सेट स्पेसिफिकली हो गया है। अब आपको एक चीज़ याद रखने की ज़रूरत है, क्योंकि मैंने अभी तक टारगेट फीचर नहीं लिया है, तो मैं एक इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट फीचर्स को ना कुछ अलग वेरिएबल में रखता हूँ। तो यहाँ पे मेरा इंडिपेंडेंट फीचर्स और डिपेंडेंट फीचर्स एंड डिपेंडेंट features, ठीक है। मैं इसको एक अलग वेरिएबल में रख लूंगा। एक्स को बोलूंगा मैं सारा इंडिपेंडेंट फीचर्स जो मेरा डेटा सेट है, और वाई को मैं बोलूंगा, यहाँ पे मैं अगर df dot target लिख दूं तो बेसिकली मेरा y का वेरिएबल बन जाएगा। तो अगर मैं इसको एग्जीक्यूट कर देता हूँ और मैं अगर y देख लेता हूँ तो ये मेरा हो गया पूरा का पूरा प्राइस, ठीक है, प्राइस ऑफ the house. तो यहाँ तक बहुत ही क्लियर है, मैंने यहाँ पे कुछ नहीं किया है, इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट फीचर्स में बेसिकली हम लोग ने डेटा को डिवाइड किया है। अब इसके स्टेप के बाद हम लोग लिखेंगे ट्रेन टेस्ट स्प्लिट। ऑब्वियसली हमारा डेटा सेट को जो भी कुछ करना है हम लोगों को बेसिकली ट्रेन टेस्ट स्प्लिट के साथ करना है, ठीक है। तो यहाँ पे ट्रेन टेस्ट स्प्लिट के लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे मैं सर्च करूंगा sklearn train test split. कभी भी याद रखिएगा कुछ याद नहीं होता है तो आप आराम से यहाँ पे जाके डॉक्यूमेंटेशन देख सकते हैं कहाँ से आता है। तो from sklearn dot model selection train test split आता है। तो मैं यहाँ लिख दूंगा quickly from sklearn dot model selection import train test split, ठीक है। अब ट्रेन टेस्ट स्प्लिट हो गया। अब मैं यहाँ आगे जाता हूँ, मैं यही चीज़ कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ, एक्स ट्रेन वाई ट्रेन ये सारा चीज़, क्योंकि मैं सेम चीज़ ही लिखने वाला हूँ इधर। मैं डेटा सेट का साइज़ थोड़ा कम कर देता हूँ, डेटा सेट को मैं कर देता हूँ 30% जो मेरा टेस्ट साइज़ होगा। अब यहाँ पर देखिए मेरा X train, X test, Y train और वाई टेस्ट। एक्स ट्रेन और वाई ट्रेन को हम यूज़ करेंगे बेसिकली मॉडल को ट्रेन करने के लिए। एक्स टेस्ट और वाई टेस्ट को हम लोग बेसिकली यूज़ करेंगे मॉडल को टेस्ट करने के लिए। तो यहाँ फाइनली मैं एग्जीक्यूट कर दिया इसको, ठीक है। अब मैं यहाँ पे एग्जीक्यूट करके दिखा देता हूँ एक्स ट्रेन का वैल्यूज़। तो ये रहा मेरा पूरा का पूरा वैल्यूज़, ठीक है। और एक्स ट्रेन ये रहा, वाई ट्रेन ये रहा, वाई टेस्ट ये रहा, सब कुछ आपको स्पेसिफिकली मिल जा रहा है, ठीक है। तो इतना हो गया, ठीक है। अब मैं नेक्स्ट स्टेप क्या करने वाला हूँ, मैं नेक्स्ट स्टेप बेसिकली इसमें लीनियर रिग्रेशन इंप्लीमेंट करने वाला हूँ। अब लीनियर रिग्रेशन इंप्लीमेंट करने के लिए ये तो मेरा एक्स ट्रेन हो ही गया, ठीक है। अब मैं लीनियर रिग्रेशन इंप्लीमेंट करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल मेरे को लीनियर रिग्रेशन को इंपोर्ट करना पड़ेगा। अब लीनियर रिग्रेशन में कहाँ से इंपोर्ट होगा, ये बेसिकली एक मॉडल के अंदर होता है, लाइब्रेरी के अंदर होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं लीनियर मॉडल, sklearn के अंदर ही होता है। और लीनियर रिग्रेशन क्या होता है, ये फिट इंटरसेप्ट ट्रू होता है, नॉर्मलाइज्ड ये डेप्रिकेटेड होने वाला है बहुत जल्दी। अब let's understand each and every parameter. Fit intercept बोलता है whether to calculate the intercept for this model. If set to false, no intercept will be used in calculation. But हम लोगों को ऑब्वियसली ये इंटरसेप्ट लेना ही पड़ेगा, क्योंकि इंटरसेप्ट का भी एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस होता है, राइट। तो फिट इंटरसेप्ट हम लोग बाय डिफॉल्ट जो भी ट्रू है उसको रखेंगे। अब normalize bool default is equal to false. This parameter is ignored when fit intercept is set to false. If it is true, if true, the regressor will get the independent feature will get normalized before regression by subtracting the mean and dividing by L2 norms. तो अगर मेरे को स्टैंडर्डाइज या नॉर्मलाइज करना है तो मैं इसका वैल्यू ट्रू कर दूंगा। अभी फिलवक्त के लिए डिफॉल्ट वैल्यू फॉल्स है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर कोशिश करेंगे कि इसको ट्रू करेंगे, क्योंकि ट्रू करने से इसका अच्छा सा रिजल्ट आ सकता है। तो डेफिनेटली हम लोग if you wish to standardize please use standard scaler before calling fit on the estimator with normalize equal to false. देखिए दो तरीका है। हम पहला एक इंटरव्यू क्वेश्चन डेफिनेटली जो आता है लीनियर रिग्रेशन में, बोलते हैं कि do we have to standardize the data और नॉर्मलाइज the data. और हमेशा याद रखिए लीनियर रिग्रेशन का जो हम प्रैक्टिकल इंप्लीमेंट सॉरी थियोरेटिकल understanding से हमको पता चल गया कि वहाँ पे एक ग्रेडियंट डिसेंट बनता है। अब ग्रेडियंट डिसेंट बनने के लिए क्या करना पड़ता है कि हमको डेटा को स्टैंडर्डाइज करना पड़ता है। तो हम लोग क्या करेंगे, नॉर्मलाइज, आप यहाँ पे नॉर्मलाइज का वैल्यू ट्रू रख सकते हैं, but if you wish to standardize, अगर आपको नॉर्मलाइज करना है तो अभी करना है, बट हम लोगों को मोस्ट ऑफ the scenario में स्टैंडर्डाइज करना है। तो स्टैंडर्डाइज करने के लिए हम लोग यूज करेंगे स्टैंडर्ड स्केलर। अब ये स्टैंडर्ड स्केलर क्या है, स्टैंडर्ड स्केलर बेसिकली ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करता है, हम लोग ने स्टैटिस्टिक्स में भी पढ़ा था, ठीक है। तो चलिए हम लोग पहली बात तो यहाँ पे स्टैंडर्डाइजेशन कर देते हैं और उसके हिसाब से एक्स ट्रेन को स्टैंडर्डाइज करेंगे फिट ट्रांसफॉर्म से और एक्स टेस्ट को सिर्फ ट्रांसफॉर्म करेंगे, ठीक है। और हमेशा याद रखिए आउटपुट फीचर को नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पे मैं स्टैंडर्डाइजेशन प्रोसेस लिख देता हूँ, स्टैंडर्डाइजिंग the data set. और ये करना बहुत ही ज़रूरी है गाइस, क्योंकि आपका आउटपुट मॉडल बहुत ही अच्छा आएगा इससे। तो पहली बात तो हम लोग देखते हैं ये कहाँ पे है, ये बेसिकली प्रोसेसिंग में है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ from sklearn dot pre processing import standard scaler, ठीक है। अब स्टैंडर्ड स्केलर, उसके नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है, हमेशा डॉक्यूमेंटेशन देखिए, इसका प्रोसेस समझिए। तो यहाँ पे मैं स्टैंडर्ड स्केलर को इनिशियलाइज कर दूंगा, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ scaler is equal to standard scaler. तो मैंने यहाँ पे इसको इनिशियलाइज कर दिया, ठीक है। इनिशियलाइज करने के बाद all I have to do is that write scaler dot fit underscore transform. तो पहली बात तो मैं इसको एग्जीक्यूट कर देता हूँ, उसके बाद मैं यहाँ लिख देता हूँ scaler dot fit underscore transform, fit underscore transform, और यहाँ पे ट्रांसफॉर्म का लिख देता हूँ एक्स ट्रेन, ठीक है। अब जब मैं ये fit underscore transform is equal to X train लिख दूंगा तो पूरा जो एक्स ट्रेन का डेटा सेट है वो ट्रांसफॉर्म हो जाएगा इस फॉर्मूले में, ठीक है। तो यहाँ पे आपको फिट डेटा, फिट भी लिख सकते हैं, उसके बाद ट्रांसफॉर्म भी लिख सकते हैं, बट यहाँ मैंने डायरेक्टली क्या कर दिया, फिट अंडरस्कोर ट्रांसफॉर्म कर दिया। और मैं ये एग्जीक्यूट कर दिया तो आप देखिए इसका आउटपुट ये आता है, ठीक है। तो ये वाला चीज मैं क्या करूंगा, यहाँ पे एक्स ट्रेन में डाल दूंगा, ठीक है। इतना हो गया स्टेप। अब एक्स टेस्ट को भी कुछ करना पड़ेगा, तो एक्स टेस्ट को मैं क्या कर देता हूँ, यहाँ पे लिख देता हूँ स्केलर डॉट ट्रांसफॉर्म, ठीक है। अब आप मेरे को बताइएगा मैं यहाँ पे फिट ट्रांसफॉर्म क्यों लिया था और यहाँ पे ट्रांसफॉर्म क्यों लिया था। वैसे भी मैंने ऐसे टाइप के वीडियोस बना दिए हैं मेरे इंग्लिश चैनल में, बट इसका आंसर आप डेफिनेटली दीजिएगा अपने कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो ये रहा मेरा एक्स ट्रेन और एक्स टेस्ट, मैंने इसको ट्रांसफॉर्म कर दिया है, मैंने इसको स्केलर कर दिया, ठीक है, मतलब मैंने इसको स्टैंडर्डाइज कर दिया है। अगर आपको वापस इसको ये करना है, मतलब अभी फिल वक्त के लिए देखेंगे हम एक्स ट्रेन में ये वैल्यू है, राइट, पहले कुछ अलग वैल्यू था, कुछ ऐसे टाइप का वैल्यू था। तो अगर आपको इसको इन्वर्स करना है तो इसको इन्वर्स कैसे करिएगा, तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पे लिखना है स्केलर डॉट इन्वर्स ट्रांसफॉर्म और यहाँ पे आप डाल दीजिए एक्स ट्रेन, तो आपको ऑटोमेटिकली सारा वैल्यूज वही मिलेंगे जो पहले ये सारा वैल्यूज थे, ठीक है। तो आप इन्वर्स ट्रांसफॉर्म कभी भी कर सकते हैं। I hope इतना क्लियर था, ठीक है। मैंने स्टैंडर्डाइज कर दिया है। अब मैं नेक्स्ट स्टेप लगा दूंगा from sklearn dot model selection, sorry dot linear model, और यहाँ मैंने इंपोर्ट कर देना है Linear Regression को, क्योंकि यही वाला एल्गोरिथम मैंने अप्लाई करना है, राइट। और यहाँ पे अभी फिल वक्त हमारे पास मल्टीपल इनपुट फीचर्स है, तो ये बेसिकली हो जाएगा मल्टी Linear Regression प्रॉब्लम, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कर दूंगा Linear Regression. अब Linear Regression अप्लाई करने टाइम भी गाइस आप अगर यहाँ पे पैरामीटर्स देखें, एक दो ही पैरामीटर है और उससे ज़्यादा पैरामीटर नहीं है, तो हम इसको हाइपर पैरामीटर ट्यून कैसे कर सकते हैं, ठीक है। एक तरीका है मैं डायरेक्टली रिज और लासो यूज़ करूं या इलास्टिक नेट यूज़ करूं। अगर इसका भी थ्योरी मैंने ऑलरेडी इंप्लीमेंट कर एक्सप्लेन करके रखा हुआ है मेरे मशीन लर्निंग के प्लेलिस्ट में। बट हम लोग यहाँ पे क्रॉस वैलिडेशन भी यूज़ करेंगे। अब क्रॉस वैलिडेशन क्या होता है? क्रॉस वैलिडेशन बेसिकली क्या करता है कि हम लोग इंटरनली अपना ट्रेनिंग डेटा है ना, उसको बहुत सारा डिवाइड करेंगे, राइट। एक डिवाइड बेसिकली हम लोग उसको मल्टीपल ट्रेन टेस्ट में डिवाइड करके क्रॉस वैलिडेट करेंगे, और हर एक क्रॉस वैलिडेशन का एक डिफरेंट डिफरेंट एक्यूरेसी आता है, और उसको हम लोग कंबाइन करके फाइनली मीन उसका फाइंड आउट करके हमारा फाइनल आउटपुट होगा। तो क्रॉस वैलिडेशन हम लोग कैसे अप्लाई करते हैं, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ क्रॉस वैलिडेशन। क्रॉस वैलिडेशन के लिए हम लोग एक लाइब्रेरी यूज करेंगे जिसे हम लोग बोलते हैं क्रॉस वैल स्कोर। तो यहाँ पे लिख देता हूँ from sklearn dot model selection import cross val score. तो क्रॉस वैल स्कोर हम लोग स्पेसिफिकली यूज करने वाले हैं। अब क्रॉस वैल स्कोर के लिए हम लोग देखिए कैसे यूज करेंगे। पहली बात तो मैं एक रिग्रेशन ऑब्जेक्ट क्रिएट कर दूंगा बाय यूजिंग Linear Regression, ठीक है। तो ये मेरा रिग्रेशन ऑब्जेक्ट हो गया। अब देखिए मैं क्रॉस वैल स्कोर कैसे यूज करता हूं। क्रॉस वैल स्कोर, और क्रॉस वैल स्कोर का फर्स्ट पैरामीटर होगा ये एस्टिमेटर देने का, जो मैंने रिग्रेशन बनाया है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे रिग्रेशन लिख देता हूँ, कॉमा, इसके बाद मेरा ट्रेनिंग डेटा सेट और मेरा टेस्ट डेटा सेट, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ y_train, ठीक है। तो क्योंकि ये दोनों डेटा सेट में मैं ऑब्वियसली ट्रेनिंग करूंगा। यहाँ पे स्कोरिंग जो पैरामीटर यूज होता है, हम लोग ने देखा था राइट, परफॉर्मेंस मैट्रिक्स में हम लोग ने R square adjusted R square के बारे में डेफिनेटली देखा था Linear Regression में। उसके अलावा हम लोग ने ये भी डिफाइन किया था कि इसके लॉस फंक्शंस क्या होते हैं Linear Regression के, mean squared error, mean absolute error. तो अगर मेरे को स्कोरिंग पैरामीटर, यहाँ पे अगर आप क्रॉस वैल स्कोर में देखेंगे, तो अगर क्रॉस वैल स्कोर में अगर कंफ्यूजन है गाइस, तो मैं यहाँ भी खोल देता हूँ cross val score, cross val score sklearn। कभी भी डॉक्यूमेंटेशन देखिएगा, इससे आपको और प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग होगा। तो यहाँ आपका फर्स्ट पैरामीटर एस्टिमेटर जाता है, उसके बाद एक्स एंड वाई जाता है, उसके बाद आपका क्रॉस वैलिडेशन कितना करना है वो जाता है, ठीक है। तो उतने टाइम वो क्रॉस वैलिडेट करेगा डिफरेंट डिफरेंट एक्यूरेसी चेक करके। और यहाँ होता है स्कोरिंग। अब ये स्कोरिंग जो पैरामीटर होता है ये एक्यूरेसी का पैरामीटर होता है। आपके रिग्रेशन के केस में मैं लॉस फंक्शन क्या यूज करता हूँ, mean squared error, mean absolute error, ठीक है। और अगर आपको जानना है कैसे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के स्कोरिंग पैरामीटर है, तो यहाँ पे एक और चीज है। अगर आप ये पेज में जाएंगे जहाँ पे मॉडल इवैल्यूएशन.html में होता है sklearn में, यहाँ पे आप देखेंगे क्लासिफिकेशन के हम लोग एक्यूरेसी यूज़ करते हैं, बैलेंस्ड एक्यूरेसी यूज़ करते हैं, टॉप के accuracy, F1, F1, micro, macro, weighted, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल यूज़ करते हैं। सिमिलरली रिग्रेशन के केस में हम लोग बहुत सारे यूज़ करते हैं, negative mean absolute error, negative mean squared error. अब मीन स्क्वायर्ड एरर यूज़ करना है तो मैं ये स्पेसिफिक चीज़ यूज़ करूँगा जिसे हम लोग बोलते हैं नेगेटिव मीन स्क्वायर्ड एरर। तो यहाँ से आप डेफिनेटली देख सकते हैं और वही चीज़ यहाँ पे मैं कॉपी पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। तो ये रहा मेरा नेगेटिव मीन स्क्वायर्ड एरर। तो ये मेरा होगा स्कोरिंग पैरामीटर। क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम नहीं है, ये रिग्रेशन प्रॉब्लम स्टेटमेंट है, इसलिए मैं ऐसा लिख रहा हूं। तो उसके बाद फाइनली मैं क्रॉस वैलिडेशन कर देता हूं 5 बार, ठीक है। अगर 5 बार क्रॉस वैलिडेट हो रहा है, इसका मतलब मेरा 5 डिफरेंट डिफरेंट मॉडल्स इसके अंदर नहीं क्रिएट होगा, बट डिफरेंट डिफरेंट डेटा के साथ वही मॉडल ट्रेन होगा, ठीक है। तो 5 डिफरेंट टाइप का एक्यूरेसी आएगा, ठीक है। तो ये रहा, ये पूरा का पूरा मेरा वैल्यू। मैं क्या करता हूं, अगर समझिए मैंने इसको एग्जीक्यूट कर दिया तो देखिए मेरा फर्स्ट मॉडल का जो ट्रेन टेस्ट के साथ था, फर्स्ट क्रॉस वैलिडेशन का, उसका मीन स्क्वायर्ड एरर इतना आया, उसके बाद इतना आया, थर्ड में इतना आया, फोर्थ में इतना आया, फिफ्थ में इतना आया। अगर मैं क्रॉस वैलिडेशन 10 कर दूं तो मेरे पास 10 क्रॉस वैलिडेशन आएगा, राइट। ये मेरा first, second, third, fourth, fifth, sixth ऐसा। तो इसको मैं बोलूंगा मीन स्क्वायर्ड एरर मेरा लिस्ट होगा ये, ठीक है। और उसके बाद अगर मेरे को इसका मीन कैलकुलेट करना है तो मैं यहाँ लिख दूंगा np.mean of MSE। तो ये मेरा फाइनल आउटपुट हो गया, ठीक है। तो ये मेरा फाइनल MSE हो गया, मीन स्क्वायर्ड एरर। उसका मतलब इतना क्रॉस वैलिडेशन के बाद मेरा जो MSE आ रहा है वो काफ़ी अच्छा आ रहा है। और हमेशा याद रखिएगा ये कम से कम होना चाहिए, क्योंकि मीन स्क्वायर्ड एरर क्या होता है, प्रेडिक्टेड और ट्रुथ वैल्यू का डिफरेंस होता है, तो उसको कम से कम करना चाहिए हम लोगों को, ठीक है। अब इतना तो हम लोग कर दिए हैं, अब नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए? नेक्स्ट स्टेप बेसिकली क्या होगा, हम लोग प्रेडिक्शन करेंगे। अब यहाँ प्रेडिक्शन करेंगे हमारे टेस्ट डेटा में, ठीक है। तो यहाँ पे मैं स्पेसिफिकली लिख देता हूं रिग्रेशन डॉट प्रेडिक्ट, ठीक है, रिग्रेशन डॉट प्रेडिक्ट। और हमेशा याद रखिएगा इस, जब भी हम लोग ये चीज़ वेरीफाई कर रहे हैं, हर एक पैरामीटर को बहुत अच्छे तरीके से फोकस करिएगा, ठीक है। तो रिग्रेशन डॉट प्रेडिक्ट और यहाँ स्पेसिफिकली लिख दूंगा मैं एक्स टेस्ट, ठीक है। और ये मेरा होगा reg_predict, ठीक है। और ये हो गया मेरा, देखते हैं आउटपुट क्या आएगा। प्रेडिक्ट करने जा रहे हैं हम लोग इसमें, और फिट नहीं बुलाए हैं, फाइन। तो अब मैं नेक्स्ट स्टेप में क्या करता हूँ, यहाँ पे हम लोग एक चीज़ मिस कर दी है फिट करने का। तो क्रॉस वैलिडेशन से ऑब्वियसली मेरा वैल्यू -25 आ रहा है, बट हम लोगों को फिट डेफिनेटली करना है, ठीक है। तो regression dot fit on x comma y, ठीक है। तो ये वाला चीज़ मैं कर देता हूँ, तो ये मेरा लीनियर रिग्रेशन बन गया ऑब्जेक्ट, ठीक है। और मैंने क्रॉस वैलिडेशन से भी चेक कर लिया, ठीक है मेरे, और ये मैं एक्स वाई नहीं देता हूँ, मेरा एक्स ट्रेन देता हूँ, ठीक है, X train and Y train.
ठीक है, वाई ट्रेन। हमेशा याद रखिए क्रॉस वैलिडेशन से मैं वेरीफाई किया हूं कि मेरा कितना आता है यहाँ पे नेगेटिव मीन स्क्वायर एरर, ठीक है। तो ये हो गया। अब मैं जाके इसको बस एग्जीक्यूट कर देता हूँ। ये मेरा एग्जीक्यूशन हो गया reg_pred, और मैं इसको एग्जीक्यूट कर दिया हूँ तो यह देखिए मेरा सारा प्रेडिक्शन ऑफ वैल्यूज इधर आ गया। अब ये प्रेडिक्शन करेक्ट है कि नहीं, या प्रेडिक्शन कैसा है, अगर उसको देखना है तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग स्पेसिफिकली इसको कंपेयर करेंगे अपने ट्रुथ वैल्यू से। अपने ट्रुथ वैल्यू कहाँ पर है, अपना ट्रुथ वैल्यू वाई टेस्ट है, राइट, वाई टेस्ट है अपना ट्रुथ वैल्यू। तो इसको हम लोग कैसे करेंगे, मैं यहाँ क्या कर देता हूँ, एक सी बॉर्न इंपोर्ट कर देता हूँ। देखिए अब मैं इसको बेसिकली देखूंगा एक विजुअलाइज्ड वे में। यहाँ पे मैं sns.distplot use कर दूँ। डिस्ट प्लॉट मतलब डिस्टेंस प्लॉट, ठीक है, डिस्टेंस प्लॉट। और यहाँ लिख दूं मैं मेरा प्रेडिक्शन वैल्यूज क्या है, ये है reg_pred comma y_test। अगर ये दोनों का प्रेडिक्शन अगर मैं बेसिकली सब्ट्रैक्ट करके देख लूं, सब्ट्रैक्ट करके देखिए मैं यहां कंपेयर कैसे कर रहा हूं क्योंकि ये रिग्रेशन प्रॉब्लम स्टेटमेंट है। अगर मैं इसका सब्ट्रैक्शन करता हूं और मैं अगर देखता हूं कुछ ऐसे आ रहा है मेरा, ठीक है, ये क्या आ रहा है, ऐसे कुछ आ रहा है, ठीक है। अब let's say कि मैं यहाँ पे एक और पैरामीटर यूज करता हूं जहां पे मैं लिख देता हूं KDE dist plot में एक अच्छा सा पैरामीटर होता है जिसे हम लोग बोलते हैं KDE I guess, वो हुई हो गया, काइंड हो गया, काइंड हो गया। काइंड में हम लोग बेसिकली यूज करते हैं KDE plot, kind is equal to KDE, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ kind is equal to KDE। तो आप यहाँ देखिएगा गाइज, ऐसे टाइप का ग्राफ क्रिएट हो रहा है, ठीक है, ऐसे टाइप का ग्राफ क्रिएट हो रहा है। इसका मतलब जो डिफरेंस है अपना between the prediction and the test, it is good. इसका वेरिएंस बहुत कम है, +10 और -10 के बीच में ही है बहुत सारे पॉइंट्स, और रिमेनिंग जो आउटलायर्स है उसका डिफरेंस हाई है, ठीक है, बट इन बाकी का डिफरेंस विद इन -10 टू +10 है। तो इससे हमको ये एक अजम्पशंस मिलता है कि हाँ भाई मेरा डेटा सेट अच्छा है, ठीक है। अब एक और चीज हम लोग इसमें कर सकते हैं कि जब हम लोग ये चीज प्रेडिक्शन कर रहे हैं, हमेशा याद रखिए ये जो एक्स टेस्ट और एक्स ट्रेन है क्या होता है, ये बेसिकली हम लोग ने स्टैंडर्डाइज करके बेसिकली किया हुआ है, राइट। अगर इसको इन्वर्स भी करके देखेंगे तो आपका ये वाला जो ग्राफ है ये थोड़ा लेफ्ट साइड में शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो हमेशा याद रखिए यहाँ पे वेरिएंस बहुत ही कम है, -10 टू +10। तो ये काफी अच्छी चीज है, अच्छी बात है, इसका मतलब मेरा मॉडल ने अच्छे से प्रेडिक्शन किया है। उसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, आप sklearn.metrics भी यूज करके इंपोर्ट R square को ये ले सकते हैं। तो आर स्क्वायर देखते हैं, आर R2 score, ठीक है। R2 score को आप बेसिकली यूज़ कर सकते हैं और यहाँ मैं स्कोर लिख देता हूँ, R2 score को मैं कॉल कर देता हूँ और ये मेरा वैल्यू होगा प्रेडिक्शन और मेरा REG predict comma y underscore test। तो अगर मैं ये दोनों का भी देखूं और स्कोर का वैल्यू देखूं तो ये इससे मेरा एडजस्टेड R2 square मिल जाता है, ठीक है। एडजस्टेड R square के लिए कोई ऐसा डिफॉल्ट फंक्शन नहीं है, तो आपको फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ेगा जो मैंने थ्योरेटिकल में बताया था। तो I hope आप लोगों को ये समझ में आया पूरा पूरा end to end practical implementation, और मैंने यहाँ कैसे क्रॉस वैलिडेशन अप्लाई करके बेसिकली मेरे को ये स्पेसिफिक थिंग मिल गया, यही सेम रिग्रेशन एल्गोरिथम अप्लाई करके, ठीक है। और हमेशा याद रखिए ये आपको फिट करना पड़ेगा। मैं एक और टेक्निक आपको बताऊंगा इन the later stages कि हम लोग इसको ग्रिड सर्च सीवी से भी कैसे कर सकते हैं। ग्रिड सर्च सीवी के साथ भी हम लोग अलग अलग पैरामीटर के साथ लेके कर सकते हैं, वो आगे वाले एल्गोरिथम में अप्लाई करूंगा क्योंकि लीनियर रिग्रेशन में बहुत कम ही पैरामीटर्स होते हैं जिससे आप हाइपर पैरामीटर ट्यून कर सकते हैं, ऐसे कुछ है ही नहीं ऑलमोस्ट, आप यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन में भी देख चुके हैं। तो इसलिए मैंने फिट और ये किया। तो पहला स्टेप आपने डेटा सेट लिया, क्लीनिंग वीनिंग EDA वो सब करिए, स्टैंडर्डाइज करिए डेटा सेट को और इसका डिफरेंस बताइए फिट अंडरस्कोर ट्रांसफॉर्म और ट्रांसफॉर्म क्यों यूज हुआ था, ठीक है। उसके बाद मैंने लीनियर रिग्रेशन अप्लाई किया, उसके बाद क्रॉस वैल स्कोर अप्लाई किया, उसके बाद मैंने प्रेडिक्शन किया और फाइनली मेरे को ये वाला आउटपुट मिला। इसका डिफरेंस काफ़ी कम था, -10 टू +10, और आर स्क्वायर मैंने कैलकुलेट कर रहा हूँ तो मेरे को 66% मिल रहा है। और ऑब्वियसली लीनियर रिग्रेशन क्या होता है, एक स्ट्रेट लाइन बनाता है, तो इसका एरर रेट थोड़ा हाई होता है, बट हम आगे जब देखेंगे अलग अलग टेक्निक्स ये एक्यूरेसी बढ़ते जाएगा, ठीक है। तो I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो। This was it from my side. Please make sure that you subscribe the channel. I'll see you all in the next video. Have a great day. Thank you and all. Bye bye.